वो जो फीलिंग है ना, वो बहुत ही ज़्यादा प्रेशियस होगी जब एग्जाम आएगा। अच्छा, आप बात करते हैं यहाँ पे, क्योंकि जेईई मेन का जो फर्स्ट अटेम्प्ट है वो तो हो चुका है, तो बहुत सारे बच्चों को क्या अभी ये भी कंफ्यूजन होगा कि क्या हम क्या हम जेईई एडवांस के लिए अपीयर कर सकते हैं, मेरी इतनी percentile है, मेरी इतनी percentile है, तो हम अपीयर कर सकते हैं कि नहीं, मुझे करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, तो वो सारे कंफ्यूजन होते हैं।
बिल्कुल सर यही चैट में बच्चे बोलते हैं।
तो ये ये पास्ट ईयर डेटा, ये हमारा कोई डेटा नहीं है, this is past year data, ये कट ऑफ है, ठीक है। मतलब लगभग लगभग आपकी 88 percentile है ना, अगर आप जनरल के स्टूडेंट हो, जनरल के स्टूडेंट्स के लिए 88 percentile पे आप जेईई एडवांस देने के लिए क्वालिफाइड हो, मतलब आपको मौका मिल रहा है, ठीक है।
मतलब मैं सेफ साइड में 90 percentile
और अगर मौका मिल रहा है तो मेरे ख्याल से उसको यूटिलाइज करना चाहिए। भाई देखो, या तो जीतेंगे या कुछ सीखेंगे, बट इसमें हारना तो ऑप्शन ही नहीं है, है ना भाई। या तो जेईई एडवांस में आपका सिलेक्शन हो जाएगा, और if not JEE advance तो एटलीस्ट आप यहाँ पे कुछ ना कुछ लर्निंग लोगे। जो ट्वेल्थ वाले बच्चे हो सकता है कि ड्रॉप लेंगे, तो एटलीस्ट आपको ये जो एक्सपीरियंस होगा उससे कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हार जीत वाला सवाल है ही नहीं, या तो जीतोगे या सीखोगे। यस, तो नाइनटी मतलब लगभग लगभग eighty eight percentile cut off जाता है, तो आप इस साल भी मान के चलो लगभग सेम ही जाता है। आप मतलब पिछले तीन साल का डेटा देखोगे ना तो 87 है, कभी 88 है, है ना, कभी मतलब इसके आसपास ही रहता है। तो जनरल के लिए 88 प्लस अगर आपकी percentile है, you are qualified for JEE advance, आप यहाँ पे तैयारी करना स्टार्ट कर सकते हो, जेईई एडवांस का एग्जाम दे भी सकते हो। मतलब 90 प्लस तो बहुत सेफ हो गया कि 90 प्लस तो आप क्वालिफाइड हो ही हो, ठीक है।
हाँ बिल्कुल safe safe
अगर आप एकदम बॉर्डर पे, जैसे 88 ही है किसी की percentile, तो एकदम बाउंड्री पे आगे, तो अब उसमें थोड़ा सा अपने को क्या इस साल का जो कट ऑफ है अभी तक रिलीज तो हुआ नहीं है, बट जब वो रिलीज हो जाएगा तो आसपास का ही आएगा, तो आप एटलीस्ट तैयारी करना स्टार्ट कर दो। अगर आपको मौका मिल रहा है तो उसको यूटिलाइज करना चाहिए, है ना, you should definitely go for it, है ना।
go for it yes
जनरल ईडब्ल्यूएस और ओबीसी का अगर आप देखोगे ना तो लगभग 68 के आसपास यहाँ पे है ना, ये वाला एक सेकंड, ये ये दोनों आप लगभग सेम ही मान लो, लगभग लगभग 68% के आसपास होता है। ओबीसी का भी ये percentile है ये, ठीक है, मतलब if you are, ये ये बेसिकली प्रीवियस ईयर का कट ऑफ है, ठीक है। तो वहां से आप एक आइडिया लगा सकते हो। अगर कोई एससी का कैंडिडेट है तो लगभग 46 percentile प्लस आपकी होनी चाहिए, और अगर कोई एसटी वाला कोई बच्चा है तो 34 percentile प्लस आपकी होनी चाहिए, ठीक है। तो ये बेसिकली एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, आप जेईई एडवांस का एग्जाम दे सकते हो अगर आप इस कट ऑफ को पार कर सकते हो तो, ठीक है। इनफैक्ट जो सेकंड अटेम्प्ट में भी मान लो अगर आपने इसको पार कर दिया, उसके बाद आप जेईई एडवांस के लिए एलिजिबल हो जाओगे। बट एलिजिबल तो हो जाएंगे, बट क्या हमने तैयारी कर रखी है? तो उस टाइम पे है ना, उस टाइम पे ये नहीं सोच सकते कि यार तैयारी करना तो भूल ही गया, <laughs> ठीक है।
yes ये क्वेश्चन आता है।
तो आपको रेडी रहना पड़ेगा, है ना। If not, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप एकदम मतलब जेईई एडवांस में ही चले जाओ, बट हाँ एटलीस्ट आप स्टार्ट तो करो, है ना, क्योंकि इसमें देखो इंटीजर टाइप के सवाल आते हैं, मल्टी करेक्ट सवाल आते हैं, पैराग्राफ्स वाले सवाल आते हैं, मैच the following वाले सवाल आते हैं, आजकल तो स्टेम वाले सवाल भी आते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चंस की क्या आपने प्रैक्टिस करी है? अगर आप यूट्यूब पे भी देखोगे ना तो मतलब बहुत ही बहुत ही कम ऐसे बेसिकली वीडियोस है जहां पे आपको एक्चुअली जेईई एडवांस लेवल का जो नॉलेज है वो दिया जाता है। ये फैक्ट है, ये मेरे ख्याल से आपको भी पता है, ठीक है। तो डेफिनेटली यार मतलब ये स्टूडेंट्स एग्जाम दे सकते हैं, बट अगेन क्वेश्चन वही है कि क्या आप लोग रेडी हो? तो रेडी होना पड़ेगा अपने को, वहां पे फिर जाके ये नहीं सोच सकते कि नहीं यार अब मतलब मैं स्टार्ट करता हूं, तो थोड़ा सा क्या आपके लिए भी लेट हो जाएगा। एंड जो रैंक देखो, हम सपना देख रहे हैं 500 रैंक का, अंडर 100 का, है ना, अंडर 50 का, तो जो रैंक आप टारगेट कर रहे हो वहां पे कट थ्रोट कंपटीशन होता है, मतलब एकदम एक एक नंबर में भी मतलब इतना ऊपर नीचे हो जाता है ना कि आप मतलब इमेजिन भी नहीं कर सकते। जब रिजल्ट्स आते हैं ना तब पता चलता है कि अरे यार ये हो गया।
मतलब सर देखो मेन में वैसे।